दर्चक ब्रेंद नवस्कार, कुने समय यस्ता होस प्रधा न्यादिस चुलेंडर समसीर जवरा चर्चामना होन, न्यादिस नियुक की देखी प्रधा न्यादिस चैन सम तथा फोईसेलार कार्यासली का कारण चर्चामा आई रहे, अईली करीब तेरा महिना कार्यकाल बाकी प्रधा न्यादिस चुलेंडर समसीर जवरा फेरी बिवाद को भूंगर मा परेकाचन, प्रधा न्यादिस को बिवाद को स्रिंखला एक एक सिर्जित भायक बने होई न, प्रधा न्यादिस निक्त भाय देखी नई फोईसेलार पेशी बेवस्थापन का विश्रेमा न्या प्रधान मत्री केपिसर मा उलियरे प्रतिनिस सबाब बिवाद को भाग बने होई जवरा को सायनो राणितिक भाग बने मा पनित जोडियो समय धाने के निकाएको निक्तिको भाग लियेको आपे विवक्षे भायको मुद्दा को सुनवाई गरेको आपुलाय विपक्षी बनाईयेको मुद्धा लाम समय समस्वाई नगरेको जोस्ता आरप जवरा माथी लागे ती बिशायले निर्कियोल नपाउदे पुन सरकार संतलान मैं जवराले इसा ख़शेको बिशाय पनी जोडिये पसी बर्तमान विवात अहिली उत्रस्यमा पगेको छा स्वर्वत चके बहुमत नियादिस प्रधा नियादिस अरु बिरुद्ध मुर्शा बंदी माचन स्वर्वत चके बहुमत नियादिस प्रधा नियादिस बिरुद्ध मुर्शा बंदी माचन चोलेनर माथी मुख्या आरुप्षा पदिय करतेवा पुरा नगरे का तथा नयाइक आतरान का प्रश्ण रहेको पोहिलो पटक प्रत्नियादिस सवा बिगट्षन भाय पाची ततकालेन प्रधान मंत्री ओलिलिये संबेदाली नियुक्ति का लागी अध्यादिस लियाई अध्यादेश को बिरोद भाई पनी प्रदा नियादेश जबराली अध्यादेश अनुसार को नियुक्ती मा भाग मात्र लीनन भाग बंदमा पनी सामेल भाई नियुक्ति बिरुद्ध सर्बच अदलत मा रीट जर्ता भाई तरा 11 महिना सम्म प्रारंपिक सुनवाई को पनी रीटकल भाई को सही न ओलीले दोस्रोपट गरिको प्राथनी दिस्वाब बिकर्चन पनी अदलत ले बदर गरियो कुने समय बरिष्टतम नियादिस दिफक राज जोसी पिरुद्ध जवराली कारकी लाई प्राय गरी प्रधार नियादिस अनुमधित नभाय पछी बरिष्टतका रूपमा लामो समय राजिनामा नदीका जोसी को नियाय परिशत को सदस्य पत खोशेर जवराली कारकी लाई 2024 फागुन 30 गते अवकास को पत्र थमाई दिये, अवकास को पत्र दिनु अगी परा जुनीले नेतुत्र गरेको इजलास हाल को प्रधा न्यादिश जबराले वहिस्कार गरेका थिये। कांटीपी पॉब्लिकेशन व्रुद्ध को अबहिलाना मुद्धा को सुनवाई बहिराई को राउक्तर इजलास सुलेंडराले वहिसकार गर्धा का कारण लेखेका थिये। कोटको बहिसकार गर्ने गोशना सुकर्मी न्यादिश ले गरेशके काचन। सुरत का अनुशार प्रदाया न्यादिस बहिठकर बेंच दुबै बहिसकार समजाने त्याली माचन। उतार निकपा मावदी केंद्र का अदेख्षे पुष्प कमलधार प्रसंद निकट माने ने बी एनसी अस्पताल जहापा का संचारक दूरगा प्रस्वाईली आलोचना गर्दी अंतुत निकपा एमाले मा प्रभेश्च गरेका छन। आईते बार ग्रिहत जिला जहापा पुगे का एमाले अदेख्षे केपिस्टर मा ओली ले प्रस्वाईली एक हादा ओडायर पाठी मा प्रभेश्च गरायका होन। प्रभेश्च गर्मा उनले आपनो मंतेवे राखे मंतेवे का क्रमा उनले मावदी केंद्र का ओडेख्ष प्रस्वाईली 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 लाई कौम। बन लाज लागने बताई आजाको दिन देखना को लागे क्रांति गरी को हो भन्दै प्रसंदर बावराम दोवेला प्रस्थन गरे। अबादी बिरुद्दक खोईरो पनी खनी रहे। येस अगी एमालेरा मावबदी केंद्रा बीज एकता हुनु अगी प्रचुन्दरा ओडीलाई आप्रे निवासमा लंच भेट करेका प्रसाहिली दोवेलाई मार्शी सामलक भाद खुआयका थिये रा उक्ठ तस्वीर अधि सार्वजान्जीक रूपमा चर्चा भाईरांचा। दुहाजार सतहतार फागुन्तियाई स्गती स्वर्बच अधरातले निकपा खारेज गरेरा साबिक कैई एमालेरा मावबदी केंद्रा ब्यूंता है पाची परसाहिं उलीतीर लागे का हुन। और कुतिरे निकपा एमा सार्वलीमा अजबल थाप्यो। रावल एमाले एक हुदा पकट का एसाबले थेस्वो सक्तिसाली नेता थिये। सबैवन्दा बल्यूपकट अध्देख्चे केपीश्रमा ओलिको थियो। थेस्पची ततकालीन एमाले बरिष्टा नेता मादप कुमार नेपाल को थियो। उनी तेस्व इस्थान मा थिये, सुदुरु पस्षिम्र कोणाली प्रदेश मा रावल को पकड़तियो। ततकाली नेकपाम मा क्यपीशर मा ओली बिरुद्ध कड़ा रुप मा प्रथोत हुने रावल नहीं थिये। कदिपायले रावल लाई प्रमुख पतिबक्षी दलकोड नेता नहीं, रस्तो ठानते ओली को खरो बिरुद्ध करी जहांदा, उनी माधपक मा नेपाल पकशे मा मजबुद्ध ठारिये। नेक पाग व्याजन हुदा रावल ले माधप नेपाल को साथ दियेन, उनली एमाले में रहेर संगर सकाने कठो दिनने अलिये, उनली माधप नेपाल पकशे बाट ठूलु आलचना खेपनु परिकुतियो, गदार समको आरप लागयो। उनली माधप नेपाल नौ माधी बेशन मा अधिक्षे मा चुनाब लर्दा, रावल स्वई समोह बाट उपा दक्षे का उमेद्वार थिये, उनली उपा दक्षे मा सवे भंदा बड़ी मत लियायर, निर्बाची तुने मोग का पाई। बामदेब गोउतम बिद्दा देवी बहंडारी जस्ता हस्ती नेताहरु को भंदा रावल को मत बड़ी थियो, यसले उनलाई एमाली को भावी अध्रिक्षे का रूप मा दावेदार बनाय दियो, पकटको हिसाबले रावल तेस्रो शक्ति साली बनी सके का थिये, उलीर ने किकरण भाई नेकपा बन्दा रावल माथी धका लागे को थियो, उनी सल्चिपाला श्रश्य समेत बनाये नन, तरा उनी निरंतर संगर्षा मा उत्रिये, यती धेरे संगर्षार बिद्रुहका बोली बोलदे गये का उनलाई दूर गामी रार्नितीमा नकरापमंग असर पर अहीले उनी नेकपा एमाले मा चान, तरा उनको पकर जण कमजोर देखिये कुछ, मादब नेपाल को साथ चार्दा उनी ओली विरुद्धा जुद्धा निके कमजोर सावित भाय का चान, उली ले उनलाई अजे पेलने संभावना बड़े र गाय कुछ, मादब नेपाल ले उनको नाम नली हर बिजो को भाय को टीपानी गारे का चन, एमाले मा उली पक्षे को पेलाई मा परदे गए रावल को हालात मादब नेपाल ले भने ज़स्ताई नहोला बन साके देना, तरा उनली येस बिस नही बिद्रह गरने संभावना पने देखिये कुछ, येस अगी प्रतिपक्षी दल नेखपा एमाले को अध्यक्से केपिसर मा उली ले दस्पुदे काराणोयन कारयादल का समयजक भिम रावल ले दीएको राजिनामा कही पनी नभाय को जबाब दिये का धिये, सनी बार थापा थले हिस्थित केंद्रिय काराले मा भर्चोल माध्यमबाट पार्टे को उड़ा कमिटी को अधिबेशन उढ़ाटन गर्ना, पुगिका उलीलाई संजार कवमीले रावलको राजिनामा बारे सोधिक प्रस्तमा कही पनी नभाय को उनले बतायका होन। अधिक्षा उलीलाई यस अगे पटक-पटक दसबुदे अशरम सा पालाना गर्न सम्मतन गर्नों पने भंद्या आयका थिये, बीचमा उलीले रावलाई दसबुदे माध्पुरा होने आश्वसन पने दिये का थिये, तरप पच्छिलू समय उली दसबुदे सहमाती प्रति सक्रिया न दिखिये पछी सुक्रवार रावलली समय जक पदबाट र्राजिनामा दियेका होन। बसनेत निकट यूबा प्रतिने दी हरू ठुल संख्यामा चायन हुने देखियेको छा। वड़ा अधिवेशनले तेही परेशिती देखायाको छा। स्वहमातिकार नोयन गर्ना केपी उली पक्सेले अस्विकार गरेश सकनी दुईवेटा समनामतर कमेटी हरू एकले अरकाको अस्तित्वा स्विकार न गर्ने अवस्ता बनेक हो। ओली समुहर तेश्रू धारकाने ताहर बीच एकली अरकालाई आरफ्ला गायर बक्तविया निकालने होड बाजीने चले कुछा। कातिक दुईगते नेकपा एमाले सुन्सरे जिला कमेटी का अध्येक्षा रेवती रमड भंडारी का नाम बाट एउटा प्रेस बिगेपी जारी भाय। जस्मा कातिक दुईगते पाटिको सचवालाय बईठक बसेको र बिविना निनाया हरू भायक उल्ले अखितियो। उक्ता दिन रेवती रमड भंडारीको अध्येक्षेता एवाम केंद्रिय सदल्सिया बय यब वसेनको अध्येक्षे आतित्यामा बसेको सचिपालाय बईठकले कातिक छागती ओडा अधिवेशन हरू सफाल बनावनेरा कातिक नोगते पालीका एहतरिय समेलेन हरू सफाल प अध्येक्षे रेवती रमड भंडारीको अध्येक्षेतामा बसेको सचिपालाय बईच्येक अभईधानिक एपम बिदान बिपारीद भायको भांदे तिस्त्रो धार का नहेता हरूले पनी आपाति जनाय काच्छन